हेलो गाइस, मैं हूं काजल और आप देख रहे हो kajal ki Pregnancy. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी pregnancy भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको तीन ऐसे सटीक लक्षण बताऊंगी Baby Boy के जिसको आपको बहुत ज़्यादा जिज्ञासा है। अगर आपने ये वीडियो पूरी देख ली तो कई हद तक आपको अनुमान लग जाएगा कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक लड़का होगा या फिर एक लड़की होगी। फ्रेंड्स, यहाँ पे सिर्फ मैंने अपने सब्सक्राइबरों की बात की है जिनको Baby Boy हुए हैं, ताकि आप लोगों की जिज्ञासा भी कम हो सके, क्योंकि अभी हाल फिलहाल में मेरे सब्सक्राइबरों के बहुत सारे बॉय हुए हैं, उनके सिम्टम्स मैं आज आपको बताऊंगी जो मुझे उन्होंने बताए थे, ताकि आपको हर एक माँ को बहुत सारी ऐसी जिज्ञासा होती है कि गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेटा होगा मेरा या फिर एक बेटी होगी। ये जिज्ञासा फ्रेंड और ज़्यादा जब बढ़ जाती है, पहले हमारे बेटी होती है और सेकंड टाइम हम ये सोचते हैं कि हमारा जो है बेटा हो जाए, हमारी जो है फैमिली कंप्लीट हो जाए। अगर हमारी पहली गर्भावस्था है उस टाइम पे हम कुछ भी नहीं सोचते हैं कि बेटा हो या फिर बेटी हो, बस हम यही सोचते हैं कि हमारा जो भी बच्चा हो वो स्वस्थ हो, शरीर में अच्छा हो और कोई भी दिक्कत या परेशानी मेरे बच्चे को नहीं होनी चाहिए। सेकंड बार में बस थोड़ा सा सोचते हैं कि बेटा हो जाए, हमारी फैमिली कंप्लीट हो जाए, मेरी बेटी को जो है एक बेटा मतलब कि भाई मिल जाए, ठीक है। इससे ज़्यादा कोई भी महिला कुछ भी नहीं चाहती है। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक गुजारिश ज़रूर करूंगी कि जिस किसी ने भी अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करना। उससे क्या होगा, आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आएगा और आप मेरी वीडियोस को देख सकते हो। फ्रेंड्स, मेरा चैनल और मैं लिंग में भेदभाव करना आपको नहीं सिखाते हैं, बाकी आपके मन की और आपकी सोच है कि आप इस वीडियो को किस माध्यम से लेते हैं। मैं यहाँ पे अपने सब्सक्राइबर और अपना एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ pregnancy का, बाकी इससे ज़्यादा मैं कुछ भी नहीं करती हूँ, ठीक है। तो पहला सिम्टम्स है जो बड़े बुज़ुर्ग बताया करते हैं और मेरी ओल्ड वाइफ्स के साथ भी, मतलब कि मेरे सब्सक्राइबरों के साथ भी ऐसा हुआ है कि जिन महिलाओं का अंडाकार पेट था, ओल्ड वाइफ्स तो बताती ही हैं कि जिस महिलाओं का अंडाकार पेट होता है तो उनको जो है Baby Boy होता है। वहीं पे मेरी ऐसी तीन सब्सक्राइबर हैं जिनका पेट जो है अंडाकार था और नीचे को झुका हुआ था और उनको जो है Baby Boy हुआ है। वहीं पे मेरी दो ऐसी सब्सक्रा-, सब्सक्राइबर भी हैं कि जिनका पेट जो है चपटा था, मतलब कि फुटबॉल की तरह था, तो उनको भी Baby Boy हुआ है। तो फ्रेंड्स, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि चपटा लंबा गोल पेट जो अनुमान ओल्ड वाइफ्स बताती है ना, तो ये किसी के ऊपर तो सटीक बैठते हैं और किसी के ऊपर नहीं बैठते हैं। तो ऐसा नहीं है कि जिन महिलाओं का पेट चपटा है, फुटबॉल की तरह है, तो उनको जो है Baby Boy नहीं हो सकता। इस वीडियो के माध्यम से आप ये समझ सकते हो।
बट 90 परसेंट लोगों के केस में क्या हुआ है कि जिनका ओवल टाइप में पेट था, लंबा पेट जिसको हम बोलते हैं सीधी भाषा में, लंबा पेट था, तो उनको जो है Baby Boy होने के बहुत ज़्यादा चांस होते हैं। अगर आपके साथ भी ऐसा है कुछ तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेटा होगा, ठीक है। इसके बाद सेकंड सिम्टम्स जो है, मेरी बहुत सारे सब्सक्राइबरों ने मुझे बताया है कि मैम एक से लेके तीन महीने के बीच में हमको भी बिल्कुल भी वोमिटिंग वगैरह नहीं हुई थी। जैसे कि आपने बहुत बार मेरी वीडियो में सुना होगा, मैंने खुद का एक्सपीरियंस भी शेयर किया है कि मुझे एक से लेके तीन महीने के बीच में बिल्कुल भी वोमिटिंग नहीं होती थी, बस उक्काई आती थी और वोमिटिंग मुझे नहीं होती थी। अगर आपके गर्भ में देखिए नन्ही सी जान पड़ रही है तो उल्टी आपको आएगी, उक्काई आपको आएगी, क्योंकि आपके हार्मोन्स जो है बच्चे के भी बन रहे हैं और आपके भी बन रहे हैं हार्मोन्स, तो उसकी वजह से जो है आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा चेंजेस आपको दिखेंगे। मगर आपको अगर तब भी वोमिटिंग नहीं आ रही है तो बड़े बुज़ुर्गों का मानना होता है, और मेरी बहुत सारी सब्सक्राइबरों को ऐसा हुआ है जिनके Baby Boy हुए हैं, तो अगर आपको भी एक से लेकर तीन महीने के बीच में कोई भी वोमिटिंग वगैरह नहीं आई है, सिर्फ उक्काई आई है, ठीक है, तो आपको जो है मानना चाहिए कि गर्भ में कहीं ना कहीं मेरे भी बेटा हो सकता है। ये लक्षण तभी सामने आते हैं फ्रेंड्स जब आपके गर्भ में बेटा होता है, ठीक है। इसके बाद ये है फ्रेंड्स कि जैसे कि बहुत सारी महिलाओं में क्या होता है, जैसे कि हमारे घर के बड़े बुज़ुर्गों का भी एक्सपीरियंस होता है ये कि अगर आपके दो बेटी हैं, ठीक है, मेरी बहुत सारी सब्सक्राइबर थी जो मुझसे बोलती थी मैम हमारे लिए प्रेयर कीजिए बेटा हो जाए, हमारे लिए भी प्रेयर कीजिए। बट मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जिनके पहले से ही दो बेटी होती हैं तो तीसरी बार में हमारे में बोला जाता है तीसरी बार में नाल ज़रूर बदलती है कि फिर तीसरी बार में आपके Baby Boy के बहुत ज़्यादा चांस होते हैं। ये आप अपने आस पड़ोस में आप खुद अंदाज़ा लगा के देखिए कि किसी के अगर दो बेटी है ना तो तीसरा हमेशा बेटा ही हुआ होगा अस्सी परसेंट महिलाओं में। बीस परसेंट महिलाओं में ऐसा हुआ होगा कि अगर तीन दो बेटी हैं तो तीसरी बेटी हो जाए, नहीं तो क्या होता है ना कि तीसरी बार में हमारे यहाँ पे बोला जाता है कि नाल बदलती है। तो अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है फ्रेंड तो कई हद तक आप अनुमान लगा सकते हैं कि तीसरा बेबी होता है तो बॉय होगा, ठीक है। इसके बाद है फ्रेंड बहुत ही सटीक लक्षण मेरी सब्सक्राइबरों ने मेरे साथ ये शेयर किया है और ये बहुत ही बहुत ही अच्छा और बहुत ही बहुत ही कम लोगों में मिलता है ये चांस, वो है बच्चे की एफ एच आर। बहुत सारी महिला ऐसी होंगी जिन्होंने बोला होगा आपका कि 140 से अगर आपके बच्चे की हार्ट बीट नीचे आती है तो आपको जो है Baby Boy होता है। तो मेरी बहुत सारी सब्सक्राइबर डर गई थी कि मैम हमने कई बार सुना है कि 140 से नीचे है तो आपके जो है बेबी गर्ल, बेबी गर्ल नहीं होगी, Baby Boy होगा। बट मेरे केस में और मेरी सब्सक्राइबरों ने जिन्होंने अभी एक दो महीने के अंदर अंदर लड़कों को जन्म दिया है, उन सभी के अगर आप मेरे मैसेज में जा कर के देखोगे उन सभी के जो है ना 140 से बच्चे की हार्ट बीट जो है वो ऊपर ही आई है और उनको जो है Baby Boy हुआ है। फ्रेंड्स, क्योंकि ये लक्षण मेरे साथ बिल्कुल सटीक था, मैंने बिल्कुल भी विश्वास नहीं किया और सारे वीडियो पे, क्योंकि मेरे पास जो है सारे मेरे अपने अल्ट्रासाउंड देखे हुए हैं। मैंने आपको खुद ही दिखा रखा है, लाइव अल्ट्रासाउंड दिखा रखा है कि मेरे बच्चे की क्या क्या हार्ट बीट थी। अगर आपको दोबारा देखना है तो प्लीज़ मुझे बताना, मैं दोबारा अपने अल्ट्रासाउंड आपको दिखा सकती हूँ ताकि आपको विश्वास हो सके कि मेरे भी बेटे की हार्ट बीट जो है वो अलग-अलग आई थी, ठीक है। बट ऐसा नहीं है कि अगर आपके बच्चे की हार्ट बीट जो है 140 से नीचे है तो आपको जो है Baby Boy नहीं होगा। 20% 30% महिला ऐसी होती हैं जिनको जो है Baby Boy हो सकता है। अब आप लोगों के एक कमेंट आते हैं मेरे पास कि मैम हमारे ये ये सिम्टम्स है और हमको Baby Boy होगा या गर्ल होगी। तो फ्रेंड्स देखिए, जो आपके सिम्टम्स हैं मुझे लगता है कि वो लड़के के सिम्टम्स हैं। अगर मैं आपको लड़का बोल दूं कि आपके ये लड़का होगा, अगर वहीं पे आपके बेटी हो जाए तो आप लोग ये सोचोगे कि काजल ने तो हमको झूठ बोला था। तो ना ही तो मैं किसी को ये बोलती हूँ कि आपके लड़का होगा, ना ही मैं ये बोलती हूँ कि लड़की होगी। जो भी होगा 9 महीने बाद आपके सामने है, मैं कोई भगवान तो हूँ नहीं जो आपको बताऊँगी। बट ये है कि अपने दिल की बात हम दूसरे से बोल देते हैं तो कई हद तक हमें एक अनुमान लग जाता है कि हमारे गर्भ में बेटा होगा या फिर एक बेटी होगी। तो आप जो मेरे बेटे के लक्षण हैं वो सुनिए ताकि आपको कई हद तक अनुमान लग सके कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेटा होगा या फिर एक बेटी होगी। फ्रेंड्स, इसके बाद बहुत सटीक लक्षण मैं आपको बताती हूँ कि अगर आपके 1 से लेकर 3 महीने के बीच में अगर आपको बहुत ज़्यादा नींद वगैरह नहीं आ रही है, आपकी पूरी pregnancy में आप एक्टिव अपना आप को महसूस कर रहे हो, ज़्यादा, अ, फुर्ती आपके अंदर है, आपको महसूस नहीं हो रहा है कि मैंने जो है pregnancy कंसीव की है या फिर नहीं की है, आप नॉर्मली रहते हो घर के अंदर, कोई आपको परेशानी नहीं हो रही है, तो ये बहुत ही सटीक लक्षण होता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेटा होगा। वहीं पे आपको बहुत ज़्यादा सुस्ती आ रही है, बहुत ज़्यादा लेज़ीपन आ रहा है, अब जैसे गर्मी के दिन आ गए हैं तो बहुत ज़्यादा सुस्ती आप आ रहे हो, सोने के बाद भी आपको तुरंत बाद में नींद आ जा रही है। 3 महीने के बाद अगर आपको बहुत ज़्यादा लेज़ीपन लगता है तो बड़े बुज़ुर्गों का मानना होता नहीं है, बड़े बुज़ुर्ग बोलते हैं कि पूरा दिन सोती रहती है, पूरा दिन काम नहीं करती है, तो इसके जो है बेटी होगी। तो ये लक्षण फ्रेंड ऐसे हैं जो बहुत सारी महिलाओं के ऊपर सटीक बैठे और उनको जो है Baby Boy हुआ है। अगर आपको ऐसे और लक्षण जानने हैं मेरे तो प्ली-, प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को ज़रूर ऑन किया करो ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जाए। फ्रेंड्स, एक और बात बोलना चाहती हूँ कि आपके घर में नन्हे मुन्ने से छोटे अगर बच्चे हैं तो प्लीज़ मेरा सेकेंड चैनल है काजल की किचन ब्लॉग, तो आप उसको जा कर के सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मैं वहाँ पे छोटे बच्चे के रिगार्डिंग और आफ्टर डिलीवरी आपको अपनी केयर कैसे करनी है वो चीज़ मैं आपको बताती हूँ, ताकि आपके अंदर कोई भी दिक्कत या परेशानी ना हो और आपके बच्चे को भी कोई भी दिक्कत परेशानी ना हो।
तो फटाफट से जाइए काजल की किचन को ब्लॉग को जो है सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट करना। और एक और सवाल बोलना चाहती हूँ कि अगर इस वीडियो के माध्यम से कुछ पॉइंट मेरे से छूटा हो या फिर आपको मेरे से कुछ जानना हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिए, मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊँगी या फिर मैं आपके लिए जो है आपका आंसर दूंगी। ठीक है, वीडियो मैं इसलिए बनाती हूँ क्योंकि बहुत सारी महिलाओं के वही दिमाग में चल रहा होता है, तो मैं वीडियो बनाना ज़्यादा पसंद करती हूँ। Thank you so much, bye bye.